मोदी राज में एक High Court के जज की रोक दी गई है सैलरी। CJI dy chandrachud हो गए हैं सख्त नाराज, सरकार को भेज दिया है नोटिस। जी हाँ, मामला बेहद चौंकाने वाला है। आप सोच के देखिए कि एक High Court के जज हैं, उनकी सैलरी रोक रोक दी जाती है। क्या किसी भी सरकार में, क्या किसी देश में जहां लोकतंत्र है, जहां संविधान है, ऐसा होना चाहिए? जिनके ऊपर न्याय देने की जिम्मेदारी है, अगर वो ही याचक के रूप में नजर आने लगे तो कैसा लगेगा? मामला बेहद गंभीर है, मामला बेहद चौंकाने वाला है और संवैधानिक दृष्टि से, न्याय की दृष्टि से देखें तो मामला बिल्कुल भी ठीक नहीं है, क्योंकि देश के न्यायाधीश जिनके ऊपर न्याय देने की जिम्मेदारी है, अगर वो ही याचक बन जाएंगे तो कहीं ना कहीं ये सरकार की तानाशाही का सबूत है और ऐसे में जो न्यायपालिका है वो कहीं ना कहीं दबाव महसूस करेगी और यही दबाव महसूस किया है जस्टिस ने, पहुंच गए हैं supreme Court, दाखिल कर दी है याचिका और सरकार को CJI dy chandrachud ने एक बेंच बना करके सरकार को जारी कर दिया है नोटिस, मांग लिया है जवाब। जानते हैं क्या है पूरा मसला, इसके लिए आपको वीडियो में लास्ट तक बने रहना है। वीडियो को स्किप करके ना देखें, आगे पीछे करके ना देखें। वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव है, आप लोगों के लिए जानना बेहद ज़रूरी है कि देश में आखिर चल क्या रहा है। मसला जो है पटना High Court से जुड़ा हुआ है। पटना High Court के जस्टिस हैं जस्टिस रुद्र प्रकाश मिश्रा, उन्होंने supreme Court में एक याचिका दाखिल की है। उस याचिका में उनका ये कहना है कि नवंबर 2023 में उनका प्रमोशन हुआ उच्च न्यायालय के लिए। प्रमोशन के बाद से उनको सैलरी नहीं मिली, उनको सैलरी नहीं मिली और उनका जीपीएफ का जो खाता होता है, प्रोविडेंट फंड जिसको बोला जाता है, जीपीएफ खाता भी नहीं खोला गया। ऐसे में उनको तमाम दिक्कतें हो रही हैं, उनको तमाम आर्थिक समस्याएं आ रही हैं, क्योंकि कोई भी व्यक्ति जिसकी सरकारी नौकरी हो या कोई व्यक्ति जिसकी प्राइवेट नौकरी हो, वो सैलरी पर ही डिपेंड होता है। जब सैलरी मिलना बंद हो जाएगी तो घर के जो खर्चे हैं उनको चलाना मुश्किल हो जाता है, चाहे वो किसी भी पोस्ट पर रहने वाला व्यक्ति हो। यही दिक्कत जस्टिस के सामने आई है। उन्होंने supreme Court में अपने कारणों का हवाला दिया है कि उनको बहुत दिक्कतें हो रही हैं, आर्थिक परेशानियां उनको आ रही हैं और उनकी बात कोई भी सुन नहीं रहा है। ना प्रदेश की सरकार उनकी बात सुन रही है, ना केंद्र की सरकार उनकी बात सुन रही है। और उन्होंने याचिका दाखिल की supreme Court में, तो सीजीआई इस पर सख्त नाराज हुए। तुरंत आनन फानन में एक बेंच बनाई गई जिसकी अध्यक्षता CJI dy chandrachud करेंगे, क्योंकि ऐसे फैसलों में, ऐसे मामलों में वो जाने जाते हैं बेहद गंभीर फैसले लेने के लिए। और चूंकि मामला एक High Court के जज की सैलरी को लेकर है, उनके जीवन पर आए संकट को लेकर है, सीजीआई ने तत्परता दिखाई है, तेजी दिखाई है और तीन जजेस की बेंच तुरंत गठित की है, जिसके अध्यक्ष CJI dy chandrachud हैं और इसमें जो सह जो जस्टिस हैं इस बेंच के वो हैं मनोज मिश्रा और जेबी पारदीवाला। तीन जजेस की बेंच इस पर निर्णय लेगी और निर्णय लेने से पहले सरकार को उन्होंने नोटिस भेज दिया है। उन्होंने केंद्र सरकार को और बिहार की सरकार को, दोनों सरकार को नोटिस भेजा है और नोटिस भेजकर पूछा है कि बताइए आखिर ऐसा हुआ तो हुआ कैसे, अपना पक्ष आप लोग रखें कि क्यों ना supreme Court आपके विरुद्ध कार्रवाई करे।
तो मामला बेहद गंभीर है। न्याय कुर्सियों पर, न्याय की बड़ी कुर्सियों पर, High Court की कुर्सियों पर बैठने वाले जस्टिस को अपनी सैलरी के लिए supreme Court जाना पड़ रहा है। ये देश के इतिहास में शायद पहले कभी हुआ हो, लेकिन अगर हुआ भी है तो बेहद शर्मनाक, मैं, मैं इसको मानता हूँ, बेहद शर्मनाक घटना है। जस्टिस अगर परेशान रहेंगे, मानसिक रूप से अगर वो डिस्टर्ब रहेंगे तो वो न्याय कैसे कर पाएंगे, ये बड़ा सवाल है। फिलहाल मामला supreme Court में है। supreme Court के CJI ने सख्त तेवर इसको लेकर अपना लिए हैं। सैलरी तो जज साहब की मिलेगी ही मिलेगी, लेकिन सरकार को जवाब भी देना पड़ेगा कि आखिर क्या वजह रही कि उनकी मनमानी इतनी बढ़ गई कि उन्होंने जस्टिस तक को नहीं छोड़ा। आज की वीडियो में इतना ही। आप लोग वीडियो को शेयर करना ना भूलें। इसके साथ आप लोग हमारा Chaudhari Legal Associate और ऑफिशियल प्रतीक चौधरी दोनों YouTube चैनल को subscribe करना ना भूलें। आप लोग हमें Facebook और Instagram पर भी follow कर सकते हैं, आईडी सेम है Chaudhari Legal Associate. आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।